लोग खा रहे हैं खाना और उसमें हीड़ हाड़ के छोड़ दिया है, उसको एक ही कटोरे में डाल के ऊपर तो मैं नहीं खा पाऊँगा। इसके लिए कोई कमेंट में अगर मुझे बुरा भी बोले तो भी मुझे कोई हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप लोग? मैं आशा करता हूँ कि बढ़िया होंगे। तो फ्रेंड्स, bakarid पे मैं वीडियो नहीं डाल पाया और बहुत भाई लोगों का कमेंट आ रहा था कि भाई आप bakarid पे कोई वीडियो नहीं बनाए हैं। तो फ्रेंड्स, आज मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि मैं क्यों वीडियो नहीं बनाया और मुझे bakarid पे क्या क्या चीज़ मिला था वो भी दिखाऊंगा और कुछ बातें हैं मेरे अंदर जो कि मैं आप लोगों से बताना चाहता हूँ इस एरिया के बारे में, वो भी बताऊंगा फ्रेंड्स। तो अभी था मैं मजरा में काम कर रहा था और यहाँ का साढ़े आठ हो गया है। मैं आया खाना खाने के लिए, सोचा वीडियो भी बनाऊंगा और आप लोगों को दिखाऊंगा भी फ्रेंड्स। तो अभी देखिए मजरे से होके आ गया हूँ अपने रूम पे और अभी आया हूँ तो मुँह धोया हूँ और फ्रेंड्स थोड़ा सा खाना बचा हुआ है, ये देखिए चावल है कल का, और मैं बना लूँगा थोड़ा सा सब्जी, क्या बोलते हैं, भिंडी का, भिंडी तोड़ के मैं रखा हुआ था फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स मैं बकरा ईद पे वीडियो नहीं बना पाया, उसका कारण बहुत बड़ा कारण था। यहाँ पे ऐसे लोग कहते हैं, लोग नहीं जो कफील होते हैं लोग, और अपने इंडिया में भी आप लोग सुने होंगे कि जो बकरा ईद पे तीन चार दिन की छुट्टी मिलती है विदेशों में। तो फ्रेंड्स वो छुट्टियाँ मिलती हैं सही है, लेकिन कंपनी में मिलती है। और यहाँ मजरा में अगर लोग छुट्टी करेंगे या कपिल लोग छुट्टी दे देते हैं ना, तो मजरा में होता है समझ लीजिए जैसे पेड़ पौधा उसमें पानी डालना है, बकरियों का बरसीन काटना है, भेड़ चराने वाले को भेड़ चराना है, मतलब ये सब ऐसे काम है ना कि चाहे जो भी हो काम तो करना ही पड़ेगा। बकरियों को पानी भरना है, बरसीन देना है, सैर देना है, दूध निकालना है, ये इस इन सब कामों के लिए तो छुट्टी आदमी नहीं कर सकता है। तो मेरा कपिल बोलता है, पिछले बार भी ऐसे बोला था कि टेंशन नहीं लो और बकरा ईद में तुमको पूरे दिन का छुट्टी दे दूंगा। तो मैं तो बहुत खुश हुआ था कि चलो ठीक है, इतने दिन बाद मुझे छुट्टी मिलेगा। और जिस दिन बकरा बकरा ईद आया फ्रेंड्स, उससे दो दिन पहले मुझे बोल दिया था कि ज़रूरत से ज़्यादा, मतलब कि दो दिन तुम्हें काटना ना पड़े इतना ज़्यादा बरसीन काट दो। मैं काट के रख लिया था बरसीन, और एक और घास होता है उसको अमरीकी बोलते हैं, वो भी काट के रख लिया था। जब बकरा ईद आया ना तो सुबह से उठ करके कुछ काम होता है जो मेरा डेली का रोज़मर्रा का काम मैं किया, जैसे कि बकरियों का, बच्चों का दूध दूध पिलाना, यही सब, पानी उनी देना, बकरियां खोलना, तो ये सब काम किया। उसके बाद मैं लग गया बकरी कटवाने में, क्योंकि जो हमारे कपिल का फादर हैं वो बुढ़ा आदमी, जिसको मैं दिखाता हूँ कभी कभी वीडियो में, तो सुबह बकरी काटना स्टार्ट किया और बकरी काटते काटते कम से कम दो दो ढाई घंटे तक लगा दिया। तो दो ढाई घंटे में उसका काम खत्म हो जाता है, पर मेरा काम और भी ज़्यादा लंबा समय तक रहता है फ्रेंड्स। वहाँ पे साफ उफ करना, ये सब वो सब। और फ्रेंड्स ये सब वीडियो पे मैं बनाता हूँ तो कुछ लोगों का कमेंट आता है कि भाई आप ये सब वीडियो मत बनाइए, तो आप लोगों से मैं माफ़ी मांगना चाहता हूँ, क्योंकि मैं जिस जगह पे हूँ वहीं का वीडियो बना पाऊँगा, जैसी माहौल है वही दिखा पाऊँगा, तो इसके लिए मुझे माफ़ करिएगा। तो फ्रेंड्स उसी तरह से ये मैं जो बात बताया, ये पिछले ईद का बात है, उसी तरह से इस ईद में भी बोला था कि छुट्टी दूंगा और मैं काम करते रह गया। काम करते करते दो दिन तक काम किया, काम करके तो रख दिया, लेकिन दूसरे दिन वही बकरी उकरी काटते रह गया। उसके बाद मुझे भी मीट दिया जो कि रखा हूँ अभी आप लोगों से दिखा रहा हूँ, और क्या क्या चीज़ मिला है वो सब भी बताऊंगा आप लोगों से। तो उस वहाँ पे साफ ऑफ करके आया फ्रेंड्स, उसके बाद मैं भिड़ गया अपने काम में जो दिया था, तो मुझे मैं भी काट वोट के रखा, काट वोट के रखा और रखने के बाद तब गया तो फिर बकरियों का काम समझ ही रहे हैं आप लोग, उसी में लगा रह गया। मुझे वक्त नहीं मिल पाया कि मैं वीडियो शूट करूं उस दिन, थोड़ा भी मुझे वक्त नहीं मिल पाया फ्रेंड्स। मेरा ऐसे बैठे बैठे ना ये पाँव पूरा दर्द करने लगा था, इतना ज़्यादा उस दिन काम किया था जिस दिन बोला था छुट्टी कर कर लेना। <laughs> और फ्रेंड्स आप लोग सोच रहे होंगे कि हाँ बकरा ईद पे क्या क्या मिला होगा, तो मैं आपको बता दूं कि मैं जिस एरिया में रहता हूं फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए एक दो तीन चार पाँच छः आदमी हैं हमारे कांटेक्ट में, एक बंगाली है और तीन दो देखिए दो तीन चार सूडानी, उसको मैं गिना ही नहीं, पाँच छः हैं जो जिसमें कि पांच हम लोग इंडियन हैं और एक बंगाली है, और उसमें दो तीन सूडानी है, दो तीन यूथोपी हैं। इन सबसे कांटेक्ट है हमारा। यहाँ पे किसी को भी एक रियाल भी नहीं मिलता है, बहुत किस्मत से मुझे मिल गया था पिछले ईद में, बकरा ईद नहीं ईद में मिल गया था, जो कि उस पर मैं वीडियो बनाया था, आप लोग देख लीजिएगा और नहीं देखे होंगे तो, नहीं तो मैं इस डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक डालूंगा। तो हमारी जो कपिल की मम्मी है उसने मुझे बीस रियाल देने के लिए बहुत घर में बोली सुनी थी, लेकिन दी थी। तो वही सब बात उस वीडियो में मैं बताया हूँ। तो यहाँ पे फ्रेंड्स किसी को कुछ भी नहीं मिलता है इस एरिया में। तो चलिए उसके उसकी कोई बात नहीं है फ्रेंड्स, उस इस पे मत आप लोग बोलिएगा हमको कि यार ये सब वेट नहीं करना चाहिए, इंतज़ार नहीं करना चाहिए कि कोई देगा। मतलब मैं कमेंट से थोड़ा मुझे डर ही लगता है, क्योंकि आप लोग बहुत मतलब कभी-कभी ऐसे बात बोल देते हैं ना, उसकी रिप्लाई में मुझे अगर बोलना है बताना है तो मुझे बहुत ज़्यादा लिखना पड़ेगा और उस उतने के लिए मुझे वक्त नहीं मिलता है फ्रेंड्स। इसीलिए मैं हाथ दे देता हूँ जो कमेंट मुझे अच्छा लगता है, और जो नहीं अच्छा लगता है ना तो कभी-कभी छोड़ देता हूँ, ठीक है ना। तो मुझे दिया है मीट, वो भी मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। इस एरिया में फ्रेंड्स यही है, कुछ भी नहीं मिलता है बस। लेकिन हाँ ये है कि मेरा जो कपिल है ना, कपिल, ये मैं बूढ़े की बात नहीं कर रहा हूँ, बूढ़े आदमी का कपिल जो है बहुत मस्त इंसान है। और इस वक्त वो आया नहीं था इस बकरा ईद में, वो अगर आया होता जैसे पहले बकरा ईद में आया था, तो मुझे डेली जब ये लोग खाना बनाते थे ना तो डेली मुझे खाना निकलवा के गरम गरम ही खाना भिजवा देता था। मैं कई कई टाइम खाना ही नहीं बनाता था, वो खाना भिजवा देता था। लेकिन अब की बार वो नहीं आया है तो मुझे एक भी एक बार भी खाना नहीं आया है इसके घर से, कि सब लोग आए हैं, सब लोग आए हैं, टोटल सारे लोग आए हैं, बस हमारा कपिल नहीं आया है और उसकी पत्नी नहीं आई है।
तो एक दिन भी खाना ये लोग नहीं भिजवाए हैं, बस अपना फ़र्ज निभाते हैं ये लोग कि मतलब मीट हमको दे दिए। और मीट तो यहाँ बकरा ईद का मतलब है कि ये लोग काटते हैं ना, तो जैसे हम लोग प्रसादी बांटते हैं हिंदू में, उसी तरह से ये लोग उसको बांटते हैं प्रसादी की तरह कि जो गरीब आदमी है उनको भी देते हैं, जो इधर उधर के लोग हैं उनको भी देते हैं। तो हम तो मान लीजिए खैर इसका आमिल है, इसका लेबर है, इसका आदमी है, तो हमको भी दिया। और फ्रेंड्स हाँ, कल हमारा जो बूढ़ा कपिल है, कपिल का पिताजी, उसने मुझे बुला के बोलता है कि कल तुमको मैं खाना दूंगा और खाना मत बनाना। मैं सोचा कि लगता है खाना मिलेगा मुझे, मैं बहुत खुश हुआ कि चलो बढ़िया है, आज खाना नहीं बनाऊंगा। मैं थोड़ा लेट तक काम कर लिया उधर कि खाना नहीं बनाना पड़ेगा, क्योंकि पानी चलाना था और टंकी में पानी बहुत कम था, तो पानी धीरे धीरे जाता था फ्रेंड्स, उसीलिए मुझे जा जानबूझ के लेट नहीं किया, लेट हो गया। तो मैं गया खाना लेने, तो खाना कल शाम को लेकर आया और देखा ना, तो सच बता रहा हूँ, इसमें गलत मत बोलिएगा मुझे, हर इंसान का क्या बोलते हैं वो जो एक जैसे कि मैं बता नहीं पा रहा हूँ उसमें कि हर इंसान एक जैसा नहीं होता है फ्रेंड्स। कुछ लोग मतलब हिड़ा हुआ खाना खा लेते हैं, कुछ लोग जूठे खा लेते हैं, कुछ लोग जूठे नहीं खाते हैं, कुछ लोग तो ऐसे हैं कि जो अपने बच्चों का भी जूठे नहीं खाते हैं। पर मेरा ऐसा नहीं है, मैं किसी का भी जूठा खा लूँगा, मेरे साथ आदमी लोग बैठ के खाएं, मैं किसी दस लोगों के बीच में खा लूँगा, ऐसी बात नहीं। पर हाँ, मैं ऐसा खाना नहीं खा पाऊंगा कि कोई हीड़ हाड़ के खाया है, पानी उनी लगता है डाल दिया है, डाल के ढक के या छोड़ के चला गया है और मुझे कोई बोले कि जाके खाना खा लो, मैं वो खाना नहीं खा पाऊंगा फिर। तो मुझे खाना कुछ उसी प्रकार के कल मिला था, तो मैं दिखाना तो नहीं चाहता हूँ, पर आप लोग गलत मत बोलिएगा, मैं दिखा देता हूँ, क्योंकि आप लोग देखेंगे ना कुछ तो समझ आएगी कि हाँ दुनिया कैसी है, कैसे कैसे लोग हैं, कैसे कैसे काम यहाँ पे हो जाता है। तो चलिए वो भी दिखाता हूँ, कितना मीट मिला वो भी दिखाता हूँ। पर हाँ, मेरा कपिल अगर होता फ्रेंड्स ना, बहुत मज़ा आता। पिछले साल था, बहुत मज़ा आया था मुझे, आराम से हमेशा खाना भिजवाता था, मीट ये लोग बनवाते थे। बीच में आता है ना फ्रेंड्स, तो वो बीच में आता है तभी एक बकरा कटवाता है, मीट भी देता है, बनवा के भी देता है। ऐसा इंसान है, एकदम मज़ा आ जाता है। तो चलिए आपको दिखाता हूँ, उसके बाद दिखा लूँ। उसके बाद फ्रेंड्स ये भिंडी का सब्जी थोड़ा बनाऊंगा और चावल है ही है, खा के चला जाऊंगा काम पे। इस टाइम मुझे ज़्यादा टाइम नहीं रहता है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स ये दिखा दूँ पहले आपको मीट। और ये इसका एक छोटा भी, इसका एक छोटा लड़का, वो बहुत अच्छा इंसान है। अभी मैं मजरे में काम कर रहा था तो देखिए दो टाफ़ी दिया है, और टाफ़ी है इतना मस्त टाफ़ी है, इतना बढ़िया टाफ़ी है, मैं जेब में रखा हुआ था फ्रेंड्स, और ये गर्मी की वजह से एकदम पिघल गया था, लेकिन बाहर नहीं निकला, तो मैं फ्रिज में रखा तो अभी जाके थोड़ा टाइट हो गया।
तो यहाँ दिखा दें हम आपको, ये भी मीट है फ्रेंड्स, ये भी मीट है, ये देख रहे हैं। जितना मतलब पन्नी का कलर अलग है पर है मीट, सब सब मीट है। यहाँ देखिए ये इतना, हाँ पिछले साल जब हमारा कपिल था तो ये अपने हाथों से आकर के पूरा फूल भर के गया था, लेकिन अब की बार उतना नहीं दिया। और मैं ज़्यादा खा भी नहीं पाता हूँ, इधर उधर यार दोस्त बुला के खाना बना के खिला देता हूँ फ्रेंड्स। ज़्यादा मैं मीट नहीं खाता हूँ, आप लोगों से बताया हूँ मैं ज़्यादातर वो सादा खाना खाता हूँ फ्रेंड्स। और ये देखिए घोड़ा है, तोड़ के रखा हूँ। और ये कल का मुझे खाना मिला जो कि मैं खाया नहीं। ये देखिए पन्नी लगा करके रखा हुआ है, ठीक है ना, तो पन्नी लगा के रखा हुआ है। लेकिन ये एक आप लोगों देखिए, मैं बताऊं थोड़ा सा, कैमरा मैं फ्रंट में करूं। जैसे इन लोगों का है कि बड़े से परात में निकाल लेते हैं और उसमें खाते हैं, उसमें खाए खाते हैं और जो बच गया है वही मुझे ला करके दे दिया है। तो फ्रेंड्स अगर दस लोगों के बीच में खाना है ना तो आदमी खा सकता है, लेकिन अगर मान लीजिए दस लोग खा रहे हैं खाना और उसमें हीड़ हाड़ के छोड़ दिया है, उसको एक ही कटोरे में डाल के ऊपर पन्नी लगा के दे दे, तो मैं नहीं खा पाऊंगा। इसके लिए कोई कमेंट में अगर मुझे बुरा भी बोले तो भी मुझे कोई फ़र्क नहीं है फ्रेंड्स, क्योंकि मैं खा ही नहीं पाऊंगा। <laughs> समझ रहे हैं ना आप लोग। तो यही खाना मिला था फ्रेंड्स। और बकरीद पे मैं वीडियो क्यों नहीं बनाया, सारी वजह आप लोगों से बता दिया, क्योंकि मुझे वक्त नहीं मिल पाया और दूसरे दिन मेरे फ्रेंड लोग आ गए तो उन्हीं सब में मैं लगा रह गया था फ्रेंड्स। तो चलिए वीडियो को यहीं एंड करते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा फ्रेंड्स, और थोड़ा सपोर्ट करिए फ्रेंड्स। आप लोग नए नए जो भाई लोग हैं वीडियो देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो आप लोगों से ज़्यादा हमको रिक्वेस्ट है फ्रेंड्स कि हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए दिल से धन्यवाद।